हे गाइस, कैसे हो आप लोग? Realme budget में C series का एक स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया है realme C63। ये एक 5G phone है। आज इस वीडियो में इसका डिटेल रिव्यू शेयर करूंगा। ये फोन आपको परचेस करना चाहिए कि नहीं, वैल्यू फॉर मनी फोन है कि नहीं, normal day to life uses में लैग वगैरह करता है कि नहीं, एक एक चीजों के बारे में क्लियर कट आंसर दूंगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। सबसे पहले डिजाइन देखिए, बैक साइड में ग्लॉसी फिनिश दिया है, लेकिन हाथों का निशान क्रैचेस वगैरह आता नहीं है दोस्तों। ये डिजाइन पर्सनली मुझे काफी अच्छा लगा, बहुत सारे लोगों को पसंद भी आएगा। मिडिल में जो कैमरा का पोजीशन है ना, प्रीमियम लुक देता है, लेकिन कैमरा बम्प थोड़ा सा बाहर हुआ है। अगर आप बैक केस नहीं लगाओगे कैमरा ग्लास के ऊपर क्रैचेस वगैरह आ सकता है और फ्लैट एजेस के साथ आता है दोस्तों, लेकिन कंफर्टेबल फोन है, हाथ में काफी अच्छी तरीके से फिट भी होता है। साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है, काफी फास्ट है, बहुत जल्दी जल्दी ओपन होता है। इस फोन में हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, कम से कम डेडिकेटेड तो होना ही चाहिए था। खैर 3.5 mm जैक का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। सिंगल स्पीकर दिया है, स्पीकर का क्वालिटी मुझे एवरेज लगा है। हाँ, बेस में थोड़ा सा कमी है, फिर भी आप लोगों को इसके प्राइस के पास देखना भी जरूरी है कि बजट में ये फोन आ रहा है। 6.67 इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले दिया है दोस्तों, मतलब 12000 में ये फोन लॉन्च हुआ है और इस प्राइस में एच डी प्लस डिस्प्ले कुछ हजम नहीं होता। अभी 10000 में भी फुल एच डी प्लस डिस्प्ले आना शुरू हो चुका है बहुत सारे स्मार्टफोन में, लेकिन इस फोन में अभी भी एच डी प्लस डिस्प्ले है। यहाँ पे थोड़ा सा शिकायत है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। आउटडोर ब्राइटनेस एवरेज कहना चाहूंगा, अगर आप कड़ी धूप में फोन को यूज कर रहे हो कुछ कुछ टाइम थोड़ा सा स्ट्रगल करता है ये फोन। यूट्यूब में मैंने मूवी या वीडियो वगैरह देखा हूँ, 2K करके आप लोग यूट्यूब में वीडियो वगैरह देख पाओगे बिना लैग के। एचडीआर कंटेंट सपोर्टेड नहीं है। डायमेंसिटी 6300 प्रोसेसर देखने को मिलता है। देखिए जो प्रोसेसर है ना, ओप्पो 23,000 रुपीज में ऑफर कर रहा है ओप्पो F27 में। कुछ ही दिन पहले उसका मैं रिव्यू किया था। सेम प्रोसेसर इस फोन में दिया है। फोर लाख फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास अंतुतु स्कोर आया है। गिग बेंचमार्क 6 को भी मैंने रन किया था, स्कोर चेक कर लीजिए। इवन सीपीयू थ्रॉटलिंग का ग्राफ भी आप लोग चेक कर लीजिए। Normal day to life uses में कुछ भी दिक्कत नहीं है। एप्लीकेशन ओपनिंग क्लोज वगैरह काफी अच्छा है दोस्तों। यहाँ पे कोई भी लैग जिटर फ्रेम ड्रॉप वगैरह मुझे नोटिस ही नहीं हुआ। लेकिन प्री इंस्टॉल कुछ कुछ बेकार एप्लीकेशन आता है, हॉट एप्स हॉट गेम्स वगैरह मिल जाएगा। बेकार एप्लीकेशन को आप लोग अनइंस्टॉल कर पाओगे और सबसे पहले वो सारे एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दिया करो, वरना नोटिफिकेशन भेजकर आपको बहुत परेशान करेगा ये फोन। Realme UI 5.0 run करता है। आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉइड 14 भी देखने को मिलता है। Realme UI के वजह से बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स भी मिलता है, जैसे कि ओ डायलर को इंस्टॉल करके किसी भी कॉल को ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड कर सकते हो, app lock, app hide, app clone, ये सब कुछ आप लोग कर पाओगे। इवन दोस्तों एआई का भी कुछ फीचर्स दिया है, जैसे कि किसी भी पेज को अगर ट्रांसलेट करना है तो वो वन क्लिक में कर पाओगे। इवन किसी भी पिक्चर को अगर सर्च करना है वो भी वन क्लिक में ही आप लोग सर्च कर पाओगे। तो Realme UI के अंदर बहुत सारे फीचर्स है, आप लोग हमारे Features Channel में जाके इसका 40 प्लस फीचर्स एक बार जरूर चेक कर लेना, आप लोगों को क्लियर कट आंसर मिल जाएगा। हमारे पास six G B one twenty eight G B variant है, रैम मैनेजमेंट एवरेज है, मतलब कुछ हल्का फुल्का अगर एप्लीकेशन ओपन कर रहे हो, एक दो तीन चार एप्लीकेशन तो रैम में रहता है, लेकिन बहुत ज्यादा एप्लीकेशन अगर आप लोग एक साथ यूज करोगे, ज्यादा करके जो bgmi वगैरह है वो सब कुछ रैम से किल करता है ये फोन। और ऐसे भी यहाँ पे L P D D R four X RAM and U F S two point two storage type दिया है। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी मिलता है। देखिए नॉर्मल यूजेस करोगे डेढ़ दिन आराम से निकाल के दे देगा, तो बैटरी बैकअप में आपको निराश नहीं करेगा। ऊपर से दोस्तों फिफ्टीन वाट का फास्ट चार्जिंग एडाप्टर भी मिलता है। फास्ट चार्जर तो नहीं है, लेकिन चार्ज करने के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला है पंद्रह वाट से। मान के चलिए दोस्तों दो ढाई घंटा लग जाएगा जीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज करने के लिए। चलो कैमरा के बारे में बात करते हैं। बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप है, थर्टी टू मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, टू मेगापिक्सल का यहाँ पे सेकेंडरी सेंसर है, एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। इसके रियर या सेल्फी दोनों से ही फुल एच डी थर्टी एफपीएस करके ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। मैंने बहुत सारी इमेजेस वगैरह क्लिक किया हूँ। देखिए ह्यूमन सैंपल के अंदर डिटेलिंग काफी अच्छा है, फेस को अच्छी तरीके से डिटेक्ट किया है। इवन दोस्तों ब्यूटी नहीं किया है फेस के ऊपर। और पोर्ट्रेट मोड में एवरेज है, जो एज डिडक्शन वगैरह है यहाँ पे और भी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट का जरूरत है। सेल्फी कैमरा भी इसका काफी अच्छा है दोस्तों, ज्यादा ब्यूटी भी नहीं करता है सेल्फी कैमरा के अंदर। इवन पोर्ट्रेट मोड के अंदर जो एज डिडक्शन वगैरह है वो भी बहुत बढ़िया है। इस फोन में हैप्टिक फीडबैक एवरेज क्वालिटी का कहना चाहूंगा और भी स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। अब चलो बात करते हैं क्या ये phone value for money phone है, क्या इस फोन को परचेस करना चाहिए। देखिए six GB one twenty eight GB twelve thousand rupees में मिलता है। ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज के हिसाब से मैं कहूंगा एवरेज डिसेंट स्मार्टफोन है। अगर आप लोग डिस्काउंट वगैरह लगाओगे ग्यारह हजार के आसपास ये फोन मिल जाएगा। रिसेंट ना फ्लिपकार्ट का बिग बिलियन डे सेल आ रहा है, तो उसके लिए थोड़ा सा इंतजार कर लो। मुझे लगता है इस फोन का प्राइस दस हजार के नीचे आ जाएगा, तब ये फोन और भी वैल्यू फॉर मनी हो जाएगा। बाकी आप लोग क्या सोचते हो इस फोन के रिलेटेड कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।